Ms-Word के zero to hero in five minute के इस Course में आज हम बात करेंगे क्लिपबोर्ड के बारे में। इससे पहले हमने फ़ॉन्ट के बारे में सीखा था। हमने सभी टॉपिक्स की प्लेलिस्ट बना रखी है, हमारे चैनल पर जाकर आप बड़ी आसानी से वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। क्लिपबोर्ड, जो भी टेक्स्ट या लाइन को हम कट या कॉपी करते हैं वो सब क्लिपबोर्ड में टेम्परेरी स्टोर हो जाता है। एक बार किसी भी टेक्स्ट को हम कट या कॉपी कर लिया तो उसको हम बार-बार पेस्ट कर सकते हैं जब तक वो क्लिपबोर्ड में रहता है। ध्यान रहे, क्लिपबोर्ड के अंदर मैक्सिमम 24 ऑब्जेक्ट को ही हम स्टोर कर सकते हैं। अगर और हम डेटा कट या कॉपी करते हैं तो वो पुराना जो डेटा होगा वो क्लिपबोर्ड से हट जाएगा, डिलीट हो जाएगा, यानी कि लेटेस्ट 24 डेटा ही कॉपी रहेगा। और ये जो डेटा है वो टेम्परेरी बेसिस पे रहेगा, जब तक हमारा Computer ऑन रहेगा तब तक ये कॉपी किया हुआ डेटा क्लिपबोर्ड में सेव रहेगा। Computer बंद होने के बाद हमारा जो डेटा है वो डिलीट हो जाएगा, यानी कि हमें फिर से डेटा को कॉपी करना पड़ेगा। ठीक है जी, ये कुछ कंडीशन ही थी जो क्लिपबोर्ड के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो क्लिपबोर्ड ग्रुप में कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे कट का, कॉपी का, पेस्ट का। पेस्ट के अंदर भी कुछ ऑप्शंस हैं, हम उनको भी देखेंगे। और यहाँ पर फॉर्मेट पेंटर दिया हुआ है और ये एरो है, इस पर जब हम प्रेस करते हैं तो ये क्लिपबोर्ड ओपन हो जाएगा। ठीक है जी, तो सबसे पहले हम बात करते हैं फॉर्मेट पेंटर की। फॉर्मेट पेंटर क्या होता है? कोई भी टेक्स्ट या लाइन पर हमने जो इफेक्ट डाला है, अगर हम चाहते हैं कि वही सेम इफेक्ट किसी दूसरे टेक्स्ट पर आए तो हम फॉर्मेट पेंटर के ज़रिए उसे कर सकते हैं। जैसे देखिए, मैंने इस टेक्स्ट पर कुछ इफेक्ट डाले हैं, ये इसका साइज बड़ा कर दिया, इसका फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज कर दिया, कलर चेंज कर, कलर दे दिया इसको। अब मुझे ये सेम इफेक्ट किसी दूसरे फॉर्मेट पर चाहिए तो मैं क्या करूँगा, फॉर्मेट पेंटर के ज़रिए करूँगा, सेम इफेक्ट इसके ऊपर आ जाएगा। सिंपली हमने सबसे पहले डिज़ाइन वाले टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है, फिर फॉर्मेट पेंटर पर जाकर क्लिक करना है और फॉर्मेट पेंटर ऑन हो जाएगा। अब जिस टेक्स्ट को भी मैंने डिज़ाइन देना है उसको सिंपली सिलेक्ट करना है। जैसे मैं सिलेक्ट करके छोड़ूंगा ये सेम का सेम इफेक्ट इसके ऊपर आ जाएगा। किसी दूसरे पे भी करना है तो सेम इफेक्ट इसको सिलेक्ट करना है तो ये आ जाएगा। फिर तीसरे पे करना है ये भी आ जाएगा। ठीक है जी, इस तरह से हम फॉर्मेट पेंटर का यूज कर सकते हैं। तो नेक्स्ट बात करते हैं कट की। मान लीजिए हमने किसी लाइन को यहाँ से हटाकर कहीं दूसरी साइड में यहाँ पर रखना है, तो हम क्या करेंगे, सिंपली उस लाइन को सिलेक्ट करेंगे और कट के बटन पर क्लिक करेंगे तो ये यहाँ से कट हो जाएगी। अब ये जो कट किया हुआ डेटा है ये हमारे को क्लिपबोर्ड के अंदर दिखाई दे रहा है। अब हमें जहाँ पर, जहाँ पे भी इसको रखना है वहाँ पर जाकर पेस्ट पर क्लिक करना है तो ये डेटा पेस्ट हो जाएगा।
अभी भी ये क्लिपबोर्ड के अंदर हिस्ट्री के रूप में पड़ा है, हम चाहे तो इसको दोबारा भी पेस्ट कर सकते हैं। ठीक है जी। अब बात करते हैं कॉपी की। मान लीजिए ये जो पैराग्राफ है मुझे तीन बार चाहिए, तो हम क्या करेंगे, इस पैराग्राफ को सिलेक्ट करेंगे और कॉपी पे क्लिक करेंगे। कॉपी करने से क्या होगा, ये यहाँ से कट भी नहीं होगा और मुझे जितनी बार चाहिए मैं वहाँ पर पेस्ट भी कर सकता हूँ। अब मुझे तीन बार चाहिए तो मैं पेस्ट पर तीन बार क्लिक करूँगा, या इनकी जो शॉर्टकट्स की है, कट के लिए कंट्रोल एक्स है, कॉपी के लिए कंट्रोल सी है और पेस्ट के लिए कंट्रोल वी है। हम इनके ज़रिए भी काम कर सकते हैं। फिलहाल हम बटन से ही यूज करके देखेंगे। ठीक है जी। तो ये देखो तीन बार क्लिक किया तो तीन बार ये क्या पैराग्राफ हमारा आ चुका है। अब ये क्लिपबोर्ड के अंदर भी हमको दिखाई दे रहा है। देखिए अगर हमने पहले वाला टेक्स्ट जो कट किया था वही हम दोबारा पेस्ट करना चाहते हैं तो हमें दोबारा उसे कॉपी करने की ज़रूरत नहीं है। क्लिपबोर्ड की हिस्ट्री में वो पड़ा है, सिंपली उस पर जाकर हमें क्लिक करना है और वो डेटा यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है जी। जितना भी हमने कॉपी किया हुआ है वो क्लिपबोर्ड के अंदर पड़ा है। अगर हमें उसको डिलीट करना है तो क्लियर ऑल पर क्लिक करेंगे तो ये सभी डिलीट हो जाएगा। अगर हमें सिंगल डिलीट करना है तो इस एरो पर जाकर इसको हम क्लिपबोर्ड से डिलीट कर सकते हैं। या फिर हम चाहते हैं कि क्लिपबोर्ड में जितना भी डेटा हमने कॉपी किया है उन सबको पेस्ट करना है तो पेस्ट ऑल पर क्लिक करेंगे तो ये सारा पेस्ट हो जाएगा। ठीक है जी। क्लिपबोर्ड के नीचे यहाँ पे एक ऑप्शंस का बटन दिया हुआ है। जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो बहुत सारे ऑप्शंस हमारे सामने आ जाएंगे जो कि क्लिपबोर्ड के बारे में ही है। आप उनको यूज करके देख सकते हैं, आराम से समझ आ जाएगा। अगर किसी को डाउट लगता है तो हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ठीक है जी। अब नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पर पेस्ट के अंदर एक ऑप्शन मिलता है पेस्ट स्पेशल का। जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे यहाँ पर भी काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। मान लीजिए मैं यहाँ पर Microsoft Word डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करता हूँ तो जो मैंने डेटा कॉपी कर रखा था वो इस तरह से पेस्ट में आ जाएगा, एक बॉक्स के अंदर पिक्चर फॉर्मेट की तरह आ जाएगा, है ना। तो इस तरह से हम पेस्ट स्पेशल में बहुत सारे ऑप्शंस हमारे पास दिए हुए हैं, ज़रूरत के हिसाब से इनमें से हम सिलेक्ट करके अपने डेटा को पेस्ट कर सकते हैं। अब मैं एक न्यू पेज ले लेता हूँ। अब यहाँ पर कंट्रोल वी प्रेस करता हूँ तो यहाँ पर मैंने जो कॉपी किया था पिछले डॉक्यूमेंट में डेटा वो भी यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। कहने का मतलब है जो डेटा हमने कॉपी किया हुआ है वो हम कहीं भी पेस्ट कर सकते हैं, चाहे वो एक्सेल हो, पेंट हो, word हो, कहीं भी हम वो पेस्ट कर सकते हैं। ठीक है जी। पेस्ट के अंदर यहाँ सेट डिफ़ॉल्ट पेस्ट की सेटिंग दे रखी है। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो जो पेस्ट की सेटिंग है वो यहाँ आ जाती है। हम ज़रूरत के हिसाब से इसको ऑन या ऑफ कर सकते हैं। तो हमने इस वीडियो में क्लिपबोर्ड के बारे में सीखा है। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो जुड़े रहिएगा एक magnet की तरह magnet Accounting पर। Thank you guys. पाँच पाँच मिनट के जो लेक्चर रहते हैं उसमें हम मैक्सिमम से मैक्सिमम डिटेल देने की कोशिश कर रहे हैं।